आपने अक्सर कहीं ना कहीं जेसीबी मशीन को खुदाई करते देखा होगा। आज के समय में यह मशीन दुनिया भर में अपनी उपयोगिता के लिए जानी जाती है और इसने काफ़ी हद तक हमारे जीवन को आसान बना दिया है। पहले जिस काम को करने में कई दिनों और महीनों का समय लगता था, अब उसी काम को कुछ घंटों में यह मशीन कर देती है। यह कई तरह की और आकार प्रकार की हो सकती है, लेकिन सभी में एक बात समान होती है और वह है इसका पीला रंग। पहले इसका रंग लाल व सफ़ेद होता था, लेकिन इसे बदलकर पीला रंग कर दिया गया क्योंकि पीला रंग कम रोशनी में भी साफ नजर आता है, जिससे अंधेरे में भी पता चल जाता है कि सामने जेसीबी मशीन से खुदाई का काम हो रहा है। आपने देखा होगा कि स्कूल बस का रंग पीला होता है। स्कूल बस और मशीनें ऐसे वाहन होते हैं जिनमें सुरक्षा का ज़्यादा ध्यान रखा जाता है। साथ ही इन वाहनों से किसी प्रकार की दुर्घटना ना हो सके, इसलिए इन्हें पीले रंग से पेंट कर दिया जाता है। वास्तव में पीला रंग अन्य अधिक रंगों की तुलना में ज़्यादा ध्यान आकर्षित करता है। यहाँ तक कि अगर आप सीधा देख रहे हैं और कोई भी चीज़ आपके सामने न होकर कहीं साइड में रखी हुई हो तो उस चीज़ को भी आप अधिक आसानी से देख सकते हैं। एक रिसर्च में वैज्ञानिकों ने पाया है कि पीले रंग का लाल रंग की तुलना में एक पॉइंट दो चार गुना बेहतर रंग देखा जा सकता है। अंधेरे वातावरण में भी पीला रंग आसानी से देखा जा सकता है। कहीं कोहरे में भी पीले रंग को काफ़ी जल्दी से देखा जा सकता है। इन्हीं सभी कारणों की वजह से जेसीबी कंपनी अपने अधिकतर वाहन पीले रंग में ही बनाती है। चलिए जेसीबी के बारे में मैं आप लोगों को एक और रोचक बात बताता हूँ, और वह रोचक बात यह है कि जेसीबी का असली नाम जेसीबी नहीं है। दरअसल जेसीबी तो इस मशीन को बनाने वाली कंपनी का नाम है, लेकिन मशीन में जेसीबी लिखे होने के कारण इसको लोगों ने जेसीबी का ही नाम दे दिया। वास्तव में इस मशीन को एक्सकेवेटर के नाम से जाना जाता है। चलिए आगे मैं आप लोगों को जेसीबी कंपनी के बारे में बता दूं। दरअसल जेसीबी उस व्यक्ति का नाम है जिसने इस मशीन का आविष्कार किया और यह उसका शॉर्ट नेम है, और जिन्होंने इस मशीन का आविष्कार किया उनका नाम है जोसेफ सिरिल बॉम्फोर्ड। इन्हीं के नाम का शॉर्ट फॉर्म जेसीबी है, जिसे कंपनी का नाम दे दिया गया है। जब जोसेफ अपनी कंपनी का नाम रखने के बारे में विचार कर रहे थे तो उन्हें कोई अनूठा नाम रास नहीं आया। इसके बाद उन्होंने अपने नाम पर ही कंपनी का नाम रख दिया था। इस कंपनी की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ पैंतालीस में ब्रिटेन में हुई थी। उसी दौरान कंपनी ने अपना पहला एक्सकेवेटर नामक मशीन लॉन्च किया था, जिसे काफ़ी लोगों ने पसंद किया था। इसके बाद दुनिया भर में कंपनी ने अपनी फैक्ट्रियां लगानी शुरू कर दी और भारत में यह कंपनी फरीदाबाद, पुणे और जयपुर में है। आपको बता दें कि आमतौर पर ट्रैक्टरों की गति पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटा से ज़्यादा नहीं होती है, लेकिन इस कंपनी ने साल उन्नीस सौ इक्यानवे में एक ऐसा ट्रैक्टर का निर्माण किया जिसकी गति पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटा थी और आज तक किसी भी कंपनी ने इतनी तेज़ रफ्तार से चलने वाला ट्रैक्टर नहीं बनाया है।
यह कंपनी अब बड़ी मात्रा में excavator, wheel loader, tractor, military वाहन, डीजल मैक्स, वाइब्रोमैक्स आदि का निर्माण करती है। यहाँ तक कि कंपनी ने कंस्ट्रक्शन साइट पर काम करने वालों को ध्यान में रखते हुए फ़ोन का निर्माण करने का लाइसेंस भी ले रखा है। तो दोस्तों, आप लोगों को यह जानकारी कैसी लगी comment सेक्शन में आप अपनी राय जरूर लिखिएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर से एक बार एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखें।